नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि जिस INTERSECTION पर दो LEFT TURN LANES हों वहां पर LEFT TURN कैसे लिया जाता है। अक्सर लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि हमें किस लेन में रहना चाहिए, तो आज मैं आपके सारे confusion दूर करने वाला हूं। इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए, बहुत लंबी वीडियो नहीं है, छोटी सी वीडियो है, प्यारी सी वीडियो है, <laughs> एंड तक ज़रूर देखें। दोस्तों, जब भी आप ऐसी कोई INTERSECTION पर होते हैं जिससे जिस पे दो लेन्स होती हैं LEFT TURN LANES, आपको पहले दूर से ही पता चल जाना चाहिए कि इस INTERSECTION पर दो LEFT TURN LANES हैं। वो आपको इन साइन से पता चलता है। दोस्तों, इन साइंस की मैं बात कर रहा हूँ और आपको अपनी लेन यहाँ से पहले ही चुननी है। जब आप देख लेते हैं कि दो LEFT TURN LANES हैं, वहीं से आपको डिसाइड करना है कि कौन सी लेन में रहना है। तो मैं इस वक्त राइट लेन में हूँ, दो LEFT TURN LANES हैं तो मैं राइट वाली में हूँ। वो इसलिए क्योंकि मुझे लेफ़्ट लेने के बाद मुझे इमीडिएटली राइट टर्न लेना है। अगर आपने सीधे जाना है तो आप लेफ़्ट मोस्ट लेन में रह सकते हैं, अगर आपने लेफ़्ट जाना है तब तब भी आप लेफ़्ट लेन में रह सकते हैं। दोस्तों, ये देखिए, आपने ब्लाइंड स्पॉट चेक किया, यहाँ पर एडवांस ग्रीन सिग्नल है। एक बात आपको बता दूं कि ऐसी INTERSECTION पर हमेशा आपको चार लाइट्स दिखेंगी। चार लाइट्स का मतलब ये है कि दो लेफ़्ट साइड वाली जो लाइट्स हैं वो LEFT TURN LANE के लिए हैं और राइट साइड वाली जो है वो सीधे जाने वाले लोगों के लिए है। तो LEFT TURN के लिए आपको हमेशा एडवांस ग्रीन सिग्नल दिखेगा, आपको कभी भी सॉलिड ग्रीन सिग्नल नहीं दिखाई देगा। दोस्तों, सॉलिड ग्रीन होता है यानी कि गोल सिग्नल, और एडवांस ग्रीन का मतलब होता है एरो, यानी कि आपको LEFT TURN का तीर दिखेगा। तो इस तरह के INTERSECTION में आपको ऑनकमिंग ट्रैफिक की वेट करने की ज़रूरत नहीं है। एरो का मतलब होता है आप तीर की तरह सीधे जा सकते हैं, बिना किसी के बारे में सोचे आपको निकल जाना है। कोई पेडेस्ट्रियन नहीं आएगा, ना ही कोई ऑनकमिंग ट्रैफिक होगा जिसकी वजह से आपको कोई प्रॉब्लम आए। एक बहुत इंपॉर्टेंट बात आपको बता दूं कि जब आप LEFT TURN ले रहे होते हैं तो आप जिस भी लेन में हैं उसी लेन में रहें, आप कॉरस्पॉन्डिंग लेन में ही आप मूव करें। देखिए, अगर आप राइट लेन में थे और आप एकदम से टर्न लेते लेते लेफ़्ट लेन में आ जाएंगे तो उससे चांसेस बहुत बढ़ जाएंगे कोलिजन के। तो अगर आपने गलती कर भी दी है तो कोई बात नहीं, उसी लेन में सीधे चले जाइए, यू टर्न लेना है यू टर्न लेकर आ जाइए या कहीं से और टर्न ले लीजिए, लेकिन बिल्कुल टर्न लेते लेते, खास करके अगर आपके पीछे गाड़ियां हैं तो आप लेन अपनी स्विच उसी वक्त मत, मत कीजिए। जब आप सीधा हो जाएं, गाड़ी सीधी हो जाए और आपको सेफ़ लगे तब आप अपनी लेन चेंज कर सकते हैं अगर आप गलत लेन में चले गए थे। तो दोस्तों यही कुछ बातें हैं जो आपको ध्यान रखनी है लेफ़्ट टर्न लेते वक्त। अगर इसके बावजूद आपके जहन में कोई क्वेश्चंस रह गए हैं तो प्लीज़ कमेंट के थ्रू मेंशन कीजिए और मुझे बताइए कि आपको क्या इसमें समझ नहीं आया। मैं कोशिश करूंगा एक और वीडियो बनाने की। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और अगर आपने अभी तक SUBSCRIBE नहीं किया तो प्लीज़ SUBSCRIBE कर लें, क्योंकि मैं बहुत सारी वीडियोस बनाता हूँ। आपको पास करवाना मेरा धर्म है दोस्तों। I want you to pass in the first attempt, so please मेरी, मेरे चैनल को SUBSCRIBE कीजिए और शेयर कीजिए लोगों के साथ ताकि उन तक भी ये मदद पहुंच सके। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मैं फिर मिलता हूं एक और वीडियो के साथ।